हलो गाईज स्वागत हैब सभी को फिर से हमारे एक नए से व्लॉग में नए उर्जा के साथ दोस्तो आज जो तारीक है वो 13 माई 2023 है और वक्त हो रहा है अभी 9 बच कर 50 मिनट सुबा के वक्त हो रहा है तो अभी हम देड़ घंटा पहले सो कर उठे थे तो लेट होगी आज उठने में क्यूंकि रात को लेट से सोए थे अभी हम जा रहे है कॉलेज और कॉलेज जाएंगे कुछ काम है दोस्तों तो कॉलेज जाते है और उसके बाद वहाँ से आएंगे तो आज हमारा जो टार्गेट है वो हम टार्गेट आपको वहाँ से आने के बाद बताएंगे और एक एक करके देखते है आज टार्गेट को पूरा कंप्लीट कर पाते हैं कि नहीं और अगर ये वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक जरूर करतीजेगा गाइस हम कॉलेज से वापस रूम आ चुके हैं दोस्तों और कॉलेज से वापस आये थे हम 11 बजे और बस जैसे ही आये दोस्तों हम चले गए नहाने तो नहावाके रेडी होके अभी हम बैठे हुए है और नास्ता वास्ता तो कुछ किये नहीं थे तो अभी नास्ता कर रहे हैं दोस्तों तो ये देखिए नास्ता में अभी हम बैठे हुए नास्ता करने के लिए हलका फुल का नास्ता ही हम करते है ज्यादा भारी नास्ता नहीं करते है खाना खाते है अच्छे से भारी जो भी खाना खाना होता है सब खाते है अच्छे से अराम से तो ठीक है दोस्तों सबसे पहले हम नास्ता कर लेते हैं वो है डेटा एंट्री पूरा कमप्लीट कर देगे आज और उसके बाद दूसरा टार्गेट हमारा वह कम्प्लीट करना है वह कंप्यूट करना है तो हमारा चौत 기본 कपड़ा ढह detail है कोई धोए वोए नहीं है अभी तक कपड़ा को तो कपड़ा भी धोना है बहुत ज़्यादा अभी तुरंथ हम इसलिए नहा लिए क्योंकि हम बाहर से आए ना तो बहुत ज़्यादा गर्मी लग रहा था तो ठीक है दोस्तो और इतना target अगर complete हो जाता है तो ठीक है देखते है क्या होता है तो ठीक है अभी हम नास्ता करते हैं हमारा नास्ता तो हो चुका है अब हम target number one को start करने वाले है और हमारा target number one है data entry करना तो पहले हम data entry करते हैं दोस्तो और उसके लिए हम setup पुरा तयार कर चुके हैं तो देखिए दोस्तो अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं अपने डेटा इंट्री तो ठीक है दोस्तो हम डेटा इंट्री करते हैं उसके बाद आप से मिलते हैं अगर पूरा कंप्लीट हो जाता है मेरा डेटा इंट्री तो देखते हैं अभी से बैठते हैं तो कितना कर सकते हैं कंप्लीट हो पाता है या नहीं हो पता है कितना देर में कंप्लीट होता है सब बताते हैं आपको अभी टाइम हो रहा है सावा बारा तो देखते हैं कितना देर में हमारा जो है पहला टार्गेट को कम्प्लीट कर पाते है दोस्तो डेटा इंट्री करते करते अभी अढ़ाय बच चुके है और अभी जस्ट दस मिनाट पहले हम उठे थे और दोस्तो खाना खाना बहुत जरूरी है तो अभी हम खाना चढ़ाय हुए है खिचड़ी चढ़ाय है और साथ में चटनी रहेगा दोस्तो तो क्या-क्या खाना हम बना रहे हैं वो हम खाते समय दिखा देंगे तो अभी हम डेटा इंट्री को रोक चुके है अभी अपना जो target है अभी complete नहीं हुआ है data entry वाला तो अभी सबसे पहले खाना खा लेंगे उसके बाद फिर जो बचा हुआ है उसको complete करेंगे खाना खाने के बाद तो यह देखिए गाइस cooker अभी चड़ा हुआ है हमारा खिचड़ी का तो देखते हैं कितना दिर में हमारा खिचड़ी बन जाता है और पापड भी छानेंगे तो फिलहाल अभी खिचड़ी बनने देते हैं पांस मिनट तक और रहेगा उसके बाद फिर हम उतार देंगे उसको तो गाइस खिचड़ी जो है हो चुका है आप देखते हैं खिचड़ी कैसा हुआ है ओपेन करके चेक करते हैं वाव यह देखिए दोस्तो अभी इसमें जो टमाटर है इसको निकालेंगे शेट टमाटर तो पूरा इसी में गल गया है दोस्तो तो कुछ इस तरह का बना है दोस्तो खिचड़ी अभी इसमें जो है ना तड़का लगाना बाकी है तो तड़का लगाएंगे तो और मस्त हो जाएगा घी का तड़का लगाएंगे अभी अधा मस्त लगेगा खाने में तो ठीक है अभी हम घी का दड़का लगाते है इसमें और देखते हैं चटनी कैसा बनता है टमाटर जो है पूरा बहुत ज्यादा कल गया है उसके अंदर तो चटनी जो है हमको नहीं लगता है कि ज्यादा बन पाएगा लेकिन ठीक है टमाटर के चटनी ज्यादा नहीं खाएं तो आप हम खाना खाते हैं दोस्तो और देखते हैं टेस्ट करके कि कैसा लग रहा है तो दोस्तो अब हम अपना खिच्डी टेस्ट करते हैं कैसा बना है खिच्डी वो देख रहे हैं इसमें घी भी डाल दिये हैं तो बहुत अच्छा लग रहा है देखकर भी उपर से ही अच् ये नमक है घटने पर नमक लेंगे फ़ले टेस्ट करते हैं नमक किसा है खिजड़ी एक नमबर बना है दोस्तों चावल भी पूरा गल गया है और नमक थोड़ा कम लग रहा है तो नमक ले ले रहे हैं थोड़ा सा एक नमबर बना है दोस्तों अभी बीना चट्नी का अच्छा लग रहा है अब चट्नी लेते हैं तो कैसा लगता है टेस्ट करते हैं मज़ा गया है इसमें आलू भी डाल दिये हैं यह देखिया आलू क्या खिक्री बनाए दोस्तों अचार चट्नी और उसके साथ में घी खिचणी में डालो और यह मज़े से ऐसे उठाओ साथ में पापड़ वाव होटल से जो खाना खाते है ना उसका कोई असर ही नहीं होता है और लगता ही नहीं कि कुछ खाए भी है और यह घर का खाना होता है जो खुद से बना के खाते हैं उसका बात ही अलग होता है अचार बहुत अच्छा लग रहा है अचार का टेस्ट बहुत अच्छा है तो गाइज अभी जो है ना शाम के साड़े साथ बज रहे हैं और हमारा टार्गेट नमबर वन कंप्लीट होने वाला है दोस्तों बस दो और तीन डाटा बचा हुआ है तो वही अब लास्ट होने वाला है दोस्तों तो देखते हैं अभी साथ बज कर 31 मिनट हो रहा है तो अब हमको यही देखना है कि अब कितना दिर में हमारा पहला टार्गेट कंप्लीट हो जाता है बारा बज़े से स्टार्ट किये थे अभी तक लगे हुए है हम डेटा इंटरी में बीच में थोड़ा रेस लिये थे खाना काते समय तो ठीक है दोस्तों देखते है क्या होता है तो फाइनली गाइस टार्गेट नमबर वन हम अपना हीट कर चुके है अभी समय हो रहा है दोस्तों शाम के 7 बच कर 40 मिनट और हम स पूरा दिन लग गया दोस्तों złया और अब इसका जरूरत नहीं है डेटा इंटरी करने का सुरू से लेकर इंस दर खतमए है तो डेटा इंटरी का काम खतम हो गया अभी market जाना तो जरूरी है तो market जाएंगे दोस्तों market जाके जब वापस आएंगे तब उसके बाद target नमबर second को हम start करेंगे तो यह देखिए दोस्तों अब यह हमारा पूरा काम खतम हो चुका है अब हम इसको क्या करेंगे लॉग ओट करेंगे और उसके बाद अभी मारकेट जाएंगे उसके बाद हम दुसरा काम जो है अपने स्टार्ट करेंगे अभी हम दोस्तो कॉलेज में है और कॉलेज का night view देखे दोस्तों कैसा है इस साथ जाता है boys hostel का रास्ता और अभी हम निकलने वाले कॉलेज से बाहर वाव पूरा सननाटा है क्या भी हुए कॉलेज का जब प्रोग्राम होता है ना तब देखते तो गजब का लगता पूरा लाइट लगा हुआ रहता है हर जगा पर क्या भी हुए निकलते हैं भी हम रविंदरनाद गेट बाहर आगे तो अब हम जाते हैं दोस्तों रूम पर और रूम पर जाके खाना खाएंगे उसके बाद भी आपसे मिलते हैं नेक्स टार्गेट को पूरा करने के लिए तो गाइस अभी हम कॉलेज से वापस आ चुके हैं रूम पर और अभी हम खाना खाने वाले हैं दोस्तों और अभी जो समय हो रहा है रात के 9 बच कर 50 मिनट हो रहे हैं दोस्तों तो अभी हम खाना में क्या खा रहे हैं वो हम आपको दिखाते हैं तो ये देखिए दोस्तों आज हम खाना खाने वाले हैं ये हैं कचोड़ी और थोड़ा प्याज ले लिए है, मिर्स ले लिए है और ये है अचार थोड़ा टेस्ट के लिए और उसके साथ हम खाने वाले हैं टमाटर का चटनी, तो मस्त सा तो ठीक है गाइस, अभी हम खाना खाते हैं, और खाना खाने के बाद अपने टार्गेट को पूरा करते हैं